प्रिय विद्यार्थियों, class twelfth commerce subject business economics, chapter number three, demand and elasticity of demand, मांग एवं मांग की लोच, पार्ट फाइव। यह पार्ट जो है इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है, इसको आप ध्यान से पढ़िए। इसमें कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपको परीक्षा के लिए उपयोगी हो सकते हैं। तो इसमें जो टॉपिक है हमारा वो है मांग की लोच को प्रभावित करने वाले तत्व या घटक, अर्थात मांग की लोच किस प्रकार की है यह निर्धारित करने वाले घटक हैं। आप जानते हैं कई प्रकार के घटक होते हैं, जैसे वस्तुओं के गुण हैं, उनकी उपलब्धता आदि। इस प्रकार के गुण जो है मांग की लोच के प्रकार को प्रभावित या निर्धारित करते हैं। तो देखिए हम क्रम से देखते हैं इनको। नंबर एक है वस्तु के गुण, अर्थात वस्तुओं के गुण भी मांग की लोच को प्रभावित करते हैं। उनके आधार पर भी मांग की लोच निर्धारित होती है, किस प्रकार की मांग की लोच किन वस्तुओं की है। तो इसमें हमने यहाँ पर तीन प्रकार निर्धारित किए गए हैं। अनिवार्य आवश्यकता की वस्तुएं जो होती हैं उन वस्तुओं की मांग की लोच क्या होती है, बेलोचदार होती है, है ना। और इस प्रकार से आरामदायक आवश्यकता की जो वस्तुएं हैं उनकी मांग की लोच क्या होती है, लोचदार होती है। कहने का मतलब यह है कि आरामदायक वस्तुएं तभी खरीदी जाएंगी अधिक जब उनके मूल्य घट जाएंगे, तब कम हो जाएंगी जब उनके मूल्य बढ़ जाएंगे, अर्थात समान अनुपात में परिवर्तन होता रहेगा तो लोचदार मांग हो जाएगी। इस इसी प्रकार से तीसरा प्रकार है विलासिता की वस्तुओं के लिए। विलासिता की वस्तुएं आप जानते हैं क्या होती हैं, बहुत अधिक सुविधा युक्त होती हैं जो कि आवश्यक नहीं होती, बहुत अधिक होती हैं, विलासितापूर्ण होती हैं, इसलिए इनकी मांग की लोच भी क्या होता है, क्या होती है, अत्यधिक लोचदार होती है, अधिक लोचदार होती है। ठीक है, इस प्रकार से तीनों प्रकार की जो वस्तुएं थी, अनिवार्य वस्तुएं, आरामदायक वस्तुएं और विलासिता की वस्तुएं, जिनकी मांग की लोच भी अलग-अलग थी। आपको इसको ध्यान में रखना है। यह परीक्षा की दृष्टि से वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के अंतर्गत आने वाले मुख्य प्रश्न हैं, रहेंगे कि आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच किस प्रकार होती है, बेलोचदार होती है। आरामदायक वस्तुओं की मांग की लोच कैसी होती है, लोचदार होती है। और विलासिता की वस्तुओं की मांग की लोच कैसी होती है, अधिक लोचदार होती है। ठीक है, फिर इसके बाद हम देखते हैं नंबर दो, स्थानापन्न वस्तुओं की उपलब्धता। स्थानापन्न वस्तुएं वे होती हैं जो एक के स्थान पर दूसरे प्रयोग की जा सकती हैं। इस प्रकार से ये स्थानापन्न वस्तुएं भी मांग की लोच को प्रभावित करती हैं।
अब स्थानापन्न वस्तुओं में मांग, उनकी मांग अधिक लोचदार होती है, अर्थात जिन वस्तुओं की स्थानापन्न वस्तुएँ नहीं होती उनकी मांग की लोच क्या होती है? बेलोचदार होती है। जैसे यदि कॉफ़ी का मूल्य बढ़ जाता है तो लोग चाय पीना शुरू कर देते हैं, फलतः कॉफ़ी की मांग कम हो जाती है, जबकि नमक का कोई स्थानापन्न नहीं होता, अतः मूल्य मूल्य जो है बढ़ने पर भी उसकी मांग नहीं घटती, इसलिए नमक की मांग क्या होती है? बेलोचदार होती है। इसी प्रकार से मेडिसिन की जो मांग होती है वो क्या होती है? बेलोचदार होती है। इन पर कीमत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि इनकी स्थानापन्न वस्तुएँ भी उपलब्ध नहीं है। ठीक है, इसी प्रकार से संयुक्त मांग, कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जिनकी मांग आवश्यकता को संतुष्ट करने के लिए एक साथ की जाती है। इन्हें पूरक वस्तुएँ अथवा संयुक्त मांग वाली वस्तुएँ भी कहते हैं। जैसे कि डबल रोटी और मक्खन, इंक पेन के लिए स्याही, कार और पेट्रोल इत्यादि। इन वस्तुओं की मांग जो होती है बेलोचदार होती है, क्योंकि यदि एक वस्तु की कीमत में कमी हो जाती है तो दूसरे वस्तु की कीमत में वृद्धि होने पर पहली वस्तु की कीमत में मांग नहीं बढ़ेगी। ठीक है, इसके बाद लिखा है उपभोक्ता की आदत का प्रभाव। उपभोक्ता की आदत का प्रभाव भी मांग की लोच पर पड़ता है। मांग की लोच निर्धारित होती है उपभोक्ता की आय से। यदि उपभोक्ता को किसी वस्तु विशेष के उपभोग की आदत बनी हुई है तो ऐसी वस्तु के मूल्य में वृद्धि होने पर उसकी मांग में विशेष कमी नहीं आएगी। अतः ऐसी वस्तु की मांग उसके लिए क्या होगी? बेलोचदार होगी। कहने का मतलब ये है कि उसकी कीमत में कमी वृद्धि होने पर उसकी मांग में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो वह बेलोचदार मांग बन जाएगी। इसी प्रकार से वस्तु के प्रयोग भी मांग की लोच को निर्धारित करते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि जिन वस्तुओं का प्रयोग अनेक कार्यों में किया जाता है उनकी मांग की लोच क्या होती है? अधिक लोचदार होती है। एक उदाहरण के माध्यम से यदि हम समझते हैं, जैसे लाइट है, लाइट का जो प्रयोग है उसकी मांग की लोच जो है क्या है? अधिक लोचदार। क्यों है? क्योंकि आप देखिए यदि लाइट जो है सस्ती हो जाती है तो व्यक्ति है ना उसका विभिन्न वस्तुओं के या उपकरणों के रूप में प्रयोग को बढ़ा देते हैं, जिससे उसकी मांग अधिक मात्रा में बढ़ जाती है, है ना। और यदि लाइट की कीमत अधिक हो जाती है तो व्यक्ति उसके प्रयोग को घटा देते हैं तो भी उसकी मांग अधिक लोचदार होती है। इस प्रकार से ये जो पांच घटक हैं जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, वस्तु के गुण, स्थानापन्न वस्तुओं की उपलब्धता, संयुक्त मांग या पूरक मांग वाली वस्तुएं, उपभोक्ता की आदत, वस्तु का प्रयोग, ये जो घटक हैं मांग को निर्धारित करते हैं कि मांग किस प्रकार की है, लोचदार है, अधिक लोचदार है या कम लोचदार है। यह महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको ध्यान से तैयार करिएगा।
अब इसके लिए देखते हैं हम टेस्ट के रूप में भी दिया हुआ वस्तु के गुण, इसको और अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, इसको व्यवस्थित रूप से कॉपी में लिख सकते हो, है ना। संयुक्त मांग उपभोक्ता की आदत का प्रभाव है, वस्तु का प्रयोग है, हमने अपनी भाषा में समझने का प्रयास किया था। अब अगला प्रश्न है हमारे पास, मांग की लोच का महत्व, अर्थात मांग की लोच का क्या महत्व है, व्यावसायिक रूप से आर्थिक दृष्टि से इसको क्या महत्वपूर्ण माना गया है, कौन से कारण है, कौन से तत्व हैं जिस कारण से मांग की लोच का अधिक महत्व है। तो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, मूल्य निर्धारण में उपयोग किया जाता है जी। दूसरा, संयुक्त उत्पादन का ही मूल्य इससे निर्धारित हो सकता है। तीसरा है इसमें वितरण के सिद्धांत में इसका बहुत अधिक महत्व है। यातायात उद्योग में भी अधिक महत्व है, कर नीति में भी यह बहुत सहायक होता है। इस कारण हम इसको अब विस्तार से पढ़ने का प्रयास करते हैं। क्या है इसमें मूल्य निर्धारण में मांग की लोच का बहुत महत्व है, अर्थात सीधी सीधी सी बात है कि जिन वस्तुओं की एक जिन वस्तुओं पर विक्रेता का एकाधिकार होता है और विक्रेता यदि उस पर अधिक लाभ कमाना चाहता है और यदि उसकी वस्तु की मांग बेलोचदार होती है तो वह क्या करेगा, उसका मूल्य उसका मूल्य जो है अधिक निर्धारित करेगा और अपने लाभ को बढ़ाने का प्रयास करेगा एकाधिकार की स्थिति में। ठीक है। दूसरा, संयुक्त उत्पादन के मूल्य में भी निर्धारण होता है। संयुक्त उत्पादन आप जानते हैं कि जो लिक्विड होता है, पेट्रोल डीजल होता है, उससे कई प्रकार की किस्मों का डीजल और पेट्रोल बनाया जाता है, उसका मूल्य भी अलग-अलग होता है। तो इस प्रकार के संयुक्त उत्पादन में भी मूल्य निर्धारण करने में मांग की लोच बहुत महत्वपूर्ण होती है। फिर वितरण के सिद्धांत में इसका महत्व होता है। वितरण के सिद्धांत में अर्थात उत्पादन के जिन साधनों की मांग बेलोचदार होती है, उत्पादक उनको अधिक पुरस्कार देता है अपेक्षाकृत उन साधनों के जिनकी मांग की लोच उनके लिए लोचदार होती है। इस प्रकार से उत्पादन के विभिन्न साधनों का पुरस्कार या प्रतिफल भी मांग की लोच के आधार पर निर्धारित होता है। साधनों में वितरण का मतलब हम पहले ही पढ़ के आ चुके हैं कि उत्पादन के जो पांच साधन होते हैं ना, भूमि, पूंजी, श्रम, साहस, संगठन, इनमें ही मूल्य निर्धारण होता है। किस साधन को किस दर से मूल्य या उसका भाग या प्रतिफल भुगतान किया जाए। इसके बाद है यातायात उद्योग में। यातायात उद्योग अर्थात परिवहन के क्षेत्र में ट्रांसपोर्ट जो है, रेलवे परिवहन है और रोड परिवहन है और वायु परिवहन है, इसके क्षेत्र में भी मूल्य निर्धारण या किराए का निर्धारण मांग की लोच के आधार पर किया जाता है। फिर है कर नीति में सहायक, जो मांग की लोच है कर नीति के निर्धारण में भी सहायक होती है। सरकार या वित्त मंत्री को वस्तुओं पर कर लगाते समय इनकी मांग की लोच को ध्यान में रखना पड़ता है, अर्थात सरकार बेलोचदार मांग वाली वस्तुओं पर अधिक कर लगाती है तथा लोचदार मांग वाली वस्तुओं पर कम लोच लगाती है, जिससे वस्तुओं के क्रय या विक्रय पर नियंत्रण किया जा सकता है। फिर इसके लिए आप टेक्स्ट के रूप में भी प्रस्तुत किया है, मांग की मूल्य निर्धारण में उपयोग, संयुक्त उत्पादन का मूल्य निर्धारण, वितरण सिद्धांत में महत्व, यातायात उद्योग महत्व, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार महत्व, कर नीति महत्व, सार्वजनिक क्षेत्र का निर्धारण। इनमें से आप कोई से भी पाँच बिंदु तैयार कर सकते हैं। आप देखिए अंत में पाँच से छह प्रकार के अंतर हैं। ये पाँच छह प्रकार के जो अंतर दिए हैं उन अंतरों को भी आपको तैयार करना है, क्योंकि ये हर बार परीक्षाओं में आते हैं। और ये जो अंतर हैं हमारे चैप्टर के जो पिछले टॉपिक थे या बिंदु थे, उन्हीं बिंदुओं में अंतरों को अलग-अलग व्यक्त किया है, प्रस्तुत किया है। पहले आप देखते हैं मांग वक्र के साथ चलन एवं मांग वक्र के मांग वक्र के परिवर्तन में अंतर, फिर मांग के विस्तार एवं संकुचन में अंतर, फिर मांग के विस्तार और वृद्धि में अंतर, मांग के संकुचन कमी में अंतर, सामान्य घटिया वस्तुओं में अंतर, स्थानापन्न और पूरक वस्तुओं में अंतर। तो ये जो छह अंतर हैं, अंतर तो छह मुख्य हैं ही, और इनके आधार पर हम इनको टिप्पणी के रूप में भी तैयार कर सकते हैं। जैसे आप देखते हैं सामान्य वस्तुएँ क्या होती हैं, घटिया वस्तुएँ क्या होती हैं, स्थानापन्न वस्तुएँ क्या हैं, पूरक वस्तुएँ क्या है, अंतर भी कर सकते हैं इनमें और टिप्पणी के रूप में भी लिख सकते हैं। तो क्रम से मैंने आपको बुक से प्रिंट आपको प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। देखिए मांग वक्र के साथ चलन और मांग में मांग वक्र में परिवर्तन, अर्थात मांग वक्र के साथ चलन का मतलब है कि वस्तु के कीमत में परिवर्तन होने से उसकी मांग में क्या प्रतिक्रिया होती है, वही है मांग वक्र के साथ चलन, अर्थात मांग में विस्तार और संकुचन वाला आशय। फिर इसके विपरीत क्या लिखा है, परिवर्तन से मांग वक्र में परिवर्तन से आशा उस स्थिति से जब वस्तु की कीमत स्थिर रहे, अर्थात अन्य वस्तु अन्य स्थितियों के कारण यदि वस्तु की मांग में परिवर्तन होता है तो उसको मांग वक्र में परिवर्तन कहा जाता है। फिर लिखा है कारण, इस प्रकार इस परिवर्तन का कारण वस्तु की कीमत होती है और परिवर मांग वक्र में परिवर्तन का कारण क्या होता है? कीमत के बजाय अन्य तत्व होते हैं। फिर मांग वक्र के साथ चलन दो प्रकार का होता है, विस्तार और संकुचन। ये भी दो प्रकार का होता है, लेकिन वृद्धि और कमी। इस प्रकार से जो है मांग वक्र के, मांग वक्र के साथ चलन और मांग वक्र में परिवर्तन के चार अंतर जो हैं वो अर्थ से ही स्पष्ट हो चुके हैं, है ना। आपको विशेष ध्यान रखना है कि मांग वक्र के साथ चलन अर्थात कीमत में परिवर्तन के फलस्वरूप क्या परिवर्तन होते हैं और कीमत के अलावा अन्य तत्वों से परिवर्तन की स्थिति को आपको मांग वक्र में परिवर्तन के रूप में लिखना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए आप मांग का जो विचार लिखा है, विचार नहीं है वो क्या है, मांग का विस्तार और मांग का संकुचन। यहाँ भी आपको अर्थ में वही लिखा है कि वस्तु की कीमत में कमी आने पर जब वस्तु की मांग बढ़ जाती है तो इस क्या कहेंगे, विस्तार कहेंगे। और यदि कम हो जाती है कीमत तो क्या कहेंगे उसको, संकुचन कहेंगे। फिर टेबल में लिखा है इसको दस रुपया से मांग, दस रुपया से कीमत कितनी हो जाती है, पाँच हो जाती है, जिससे मांग बढ़ जाती है दस, तो विस्तार हो जाता है। और इसमें क्या होता है, कीमत बढ़ जाती है तो वस्तु की मांग बीस से घटकर दस होने पर उसमें क्या बन जाता है, संकुचन। इसी प्रकार से ये अंतर स्पष्ट हो जाएगा। और इसके बाद सी अंतर है मांग में विस्तार, मांग का विस्तार और मांग में वृद्धि। आपको मालूम है मांग में विस्तार किस कारण से होता है, वस्तु की कीमत में कमी से, जबकि वृद्धि किस कारण से होती है, अन्य तत्वों में का तत्वों में परिवर्तन से। और फिर वही की वही टेबल दी गई है कि वस्तु की कीमत दस से घटकर पाँच हो जाती है, जिससे मांग बढ़कर कितनी हो जाती है, दस, अर्थात उसमें विस्तार हो जाता। और यदि मांग में वृद्धि में क्या होता है, कीमत में तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ, दस की दस कीमत है, लेकिन उसकी मात्रा में परिवर्तन हो गया है, अन्य कारणों से जो परिवर्तन हुआ है। पहले कितनी चार इकाइयाँ थी, अब कितनी हो गई, आठ। तो ये जो वृद्धि हुई है मांग में आठ चार की, वो क्या है, वृद्धि है। और मांग वक्र का प्रभाव क्या है, इस स्थिति में एक ही मांग वक्र के साथ नीचे की ओर चलन होता है, जबकि मांग वक्र क्या होता है, दाईं ओर खिसकता हुआ होता है। और फिर देखते हैं अपन डी वाला अंतर जो है, मांग में संकुचन और मांग में कमी। संकुचन का अर्थ तो आप अच्छे से जानते हैं ना क्या होता है, वस्तु की कीमत बढ़ने पर उसकी मांग में क्या हो जाती है, कमी, जिसको संकुचन कहते हैं। कमी किसी कहेंगे, अन्य तत्वों के कारण वस्तु की कीमत तो स्थिर है, लेकिन अन्य तत्वों के कारण वस्तु की मांग क्या हो जाती है, घट जाती है, तो उसके क्या कहेंगे, मांग में कमी कहेंगे। फिर वही की वही टेबल है कि कीमत पाँच से बढ़कर दस हो जाती है तो उसमें क्या हो जाता है, वस्तुओं की इकाइयों की मात्रा घट जाती है, दस से पाँच बचती है, जिससे कमी को क्या कहेंगे हम, संकुचन कहेंगे। जबकि कमी में क्या है, वस्तु की कीमत तो वही की वही है, लेकिन अन्य तत्वों के कारण क्या हुआ है, मांग घट जाती है। जैसे गर्मी के सीजन में चाय की मांग घट जाती है। इसी प्रकार से कई उदाहरण हैं और मांग वक्र का प्रभाव भी वही का वही है। फिर इसके बाद देखते हैं हम जो अंतर है, श्रेष्ठ या सामान्य वस्तुएँ क्या होती हैं, घटिया वस्तुएँ क्या होती हैं। सामान्य वस्तु उन वस्तुओं को कहते हैं जिनकी कीमत और मांग में विपरीत संबंध होता है, अर्थात जिन पर मांग का नियम लागू होता है। फिर घटिया वस्तुएँ क्या होती हैं? घटिया वस्तुएँ या निम्न वस्तु उन वस्तुओं को कहते हैं जिनकी कीमत और मांग में सीधा संबंध होता है, अर्थात प्रत्यक्ष संबंध होता है। अर्थात जिनकी कीमत घटे तो मांग घट जाती है और कीमत बढ़े तो मांग बढ़ जाती है। उन वस्तुओं को अपन घटिया वस्तुएँ कहते हैं। फिर कीमत प्रभाव देखिए कि सामान्य वस्तुओं पर क्या होता है, ऋणात्मक कीमत का प्रभाव पड़ता है, जबकि इसमें क्या पड़ता है, धनात्मक कीमत का प्रभाव पड़ता है। आय का प्रभाव देखिए आप, सामान्य वस्तुएँ उपभोक्ता की आय में प्रत्येक प्रत्येक वृद्धि वस्तु की मांग में वृद्धि करती है और आय में कमी मांग में कमी करती है। जबकि यहाँ क्या होता है, घटिया वस्तुओं के लिए उपभोक्ता की आय में प्रत्येक वस्तु की मांग में कमी लाती है और आय में कमी वस्तु की मांग में वृद्धि, मांग में मांग बढ़ाती है। इसी प्रकार से स्थानापन्न वस्तुएँ और पूरक वस्तुएँ, आप जानते हैं स्थानापन्न वस्तुएँ क्या होती हैं, जो एक दूसरे के स्थान पर आसानी से प्रयोग की जाती हैं उनको स्थानापन्न वस्तुएँ कहोगे। और पूरक वस्तुएँ किसको कहोगे? यदि एक वस्तु के प्रयोग से दूसरी वस्तु का प्रयोग निर्धारित होता है तो उसको क्या कहोगे, पूरक वस्तुएँ कहोगे। फिर मांग का प्रकार भी है, स्थानापन्न वस्तुएँ मांग, स्थानापन्न वस्तुओं की मांग परस्पर क्या होती है, प्रतियोगी होती है। जबकि पूरक वस्तुओं की मांग क्या होती है, संयुक्त संयुक्त रूप से होती है। इस प्रकार से हमने इन अंतरों को पढ़ने का प्रयास किया है जिनके अर्थ हम पहले ही अध्याय में पढ़ के आ चुके हैं। तो हम इन अंतरों से तीन प्रकार के प्रश्नों को उत्तरों पर फोकस करते हैं कि एक तो अर्थ इनके हम पहले पढ़ चुके हैं, दूसरा अंतर के रूप में, और तीसरा इनको टिप्पणी के रूप में भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।